नमस्कार दोस्तों, मैं असिस्टेंट professor अंतिमा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हिंदी नारी में। दोस्तों, असिस्टेंट professor को शिक्षा जगत का सबसे उच्च पद माना जाता है। असिस्टेंट professor वो होते हैं जो डिग्री लेवल मसलन ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन को पढ़ाने की योग्यता रखते हैं। इनकी नियुक्ति विश्वविद्यालय और कॉलेज लेवल के संस्थानों में होती है। उत्तर प्रदेश में दो प्रमुख ऐसे आयोग हैं जो असिस्टेंट professor की सरकारी भर्ती या सरकारी नियुक्ति करते हैं। आज हम बात करेंगे इन्हीं दो प्रमुख आयोगों के बारे में कि इनके बीच के असिस्टेंट professor में क्या समानता है, क्या असमानता है। तो मैं बात कर रही हूँ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के बारे में। ये दोनों दो आयोग हैं, एक UPPSC और एक UPHESC, जो समय समय पर असिस्टेंट professor की भारी संख्या में नियुक्ति करता है। दोनों ही सरकारी असिस्टेंट professor नियुक्त करते हैं, लेकिन फिर भी ऐसे क्या डिफरेंसेस है कि दो अलग अलग आयोग बनाए गए हैं सेम पद पर नियुक्ति के लिए। तो आइए हम बात करते हैं। सबसे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, इसके जो कॉलेजेस होते हैं वो पूर्णतः सरकारी कॉलेज होते हैं। ये गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में जो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो असिस्टेंट professor नियुक्त होते हैं वो पूर्णतः सरकारी कॉलेजों में ही नियुक्त होते हैं। इसकी तुलना में उत्तर प्रदेश higher education जो के जो कॉलेज होते हैं वो एडेड कॉलेज होते हैं, अशासकीय सहायता प्राप्त होते हैं। मतलब वो कॉलेज तो मैनेजमेंट के होते हैं लेकिन वहाँ पे नियुक्ति जो है वो आयोग करता है। तो लोगों को ये भी कंफ्यूजन थी कि higher education में जो professor होते हैं वो परमानेंट होते हैं कि नहीं, सरकारी जॉब है कि नहीं। तो दोनों ही पूर्णतः सरकारी जॉब है। एक के जो कॉलेज है वो पूर्णतः सरकारी है और एक का जो कॉलेज है वो अर्ध सरकारी कह सकते हैं या एडेड कॉलेज है, ठीक है। तो ये तो हो गया कॉलेज के टाइप के बारे में। अब हम बात करते हैं पहले एग्ज़ाम के, एग्ज़ाम का प्रोसेस क्या है, एग्ज़ाम में क्या डिफरेंसेस है। तो सबसे पहले हम एग्ज़ाम फ़ीस की बात करते हैं। तो जो एग्ज़ाम फ़ीस है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में मात्र सौ या एक सौ पाँच रुपये लगता है, जबकि उत्तर प्रदेश higher education में ये फीस दो हज़ार के लगभग है। तो फीस में एक बड़ा डिफरेंस है। जहां आयोग में, जहां UPPSC में इतना कम फीस लगता है, UPHESC में फीस ज़्यादा लगता है। अब बात करते हैं हम उम्र की, क्या है एज फैक्टर क्या होता है। तो तो दोस्तों ये बहुत ज़रूरी जानकारी भी है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में एज लिमिटेशन दी हुई है, वो है इक्कीस से चालीस वर्ष। जी हाँ, मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम चालीस वर्ष तक ही आप उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग मतलब GDC में आवेदन कर सकते हैं। इसकी अपेक्षा higher education में UPHESC में उम्र की कोई लिमिटेशन नहीं है, आप बासठ वर्ष तक इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। वहाँ कहीं एग्जैक्ट रूप से कोई क्राइटेरिया नहीं लिखा है, वहाँ दिया हुआ बासठ वर्ष तक जब तक असिस्टेंट professor बना जा सकता है। जब तक यूजीसी ने निर्धारित किए हुए तब तक आप उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब आते हैं हम एग्जाम पैटर्न के बारे में कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में टोटल 150 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें 120 आपके विषय के होते हैं, प्लस 30 जो होता है वो कॉमन होता है, जिसमें जीएस, जीके, रीजनिंग जैसे प्रश्न आते हैं। हाँ, ये जो क्वेश्चन का नंबर है कभी-कभी अलग-अलग भी हो सकता है, इसलिए कंफ्यूज ना होए। कुछ ऐसे भी सब्जेक्ट होते हैं जिसमें ये नंबर अलग हो सकते हैं, किसमें 120 नंबर, 120 क्वेश्चन ही आते हैं, कुछ सब्जेक्ट में एक सौ सौ क्वेश्चन ही आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो सब्जेक्ट होते हैं तो उसमें 150 क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं और सभी क्वेश्चन जो है वो अपने पास एक नंबर रखता है, तो मतलब 150 क्वेश्चन 150 नंबर के पूछे जाते हैं। इसकी अपेक्षा उत्तर प्रदेश higher education में टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाता है। सभी क्वेश्चन अपने पास दो नंबर रखते हैं, इसलिए सौ नंबर, 100 क्वेश्चन होते हैं और 200 नंबर होता है। एक और ज़रूरी बात, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में नेगेटिव मार्किंग है। उत्तर प्रदेश मतलब UPPSC GDC की जो एग्ज़ाम होती है उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, जबकि UPHESC की एग्ज़ाम में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। और इसके साथ एक और ज़रूरी बात जो जुड़ती है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग मतलब GDC की जो रिटर्न परीक्षा होती है वो केवल और केवल स्क्रीनिंग टेस्ट है। इसकी अपेक्षा UPHESC की जो परीक्षा होती है रिटर्न की, उसमें उसमें फाइनल में भी रिटर्न के नंबर काउंट होते हैं। मतलब जो 200 नंबर है वो प्लस जो इंटरव्यू होता है इन, अप, उसमें जो है वो नंबर रिटर्न के नंबर जोड़ करके आपके फाइनल मेरिट निकाली जाती है। अब बात करते हैं, करें हम साक्षात्कार की, तो साक्षात्कार जो यूपीजीडीसी में जो साक्षात्कार होते हैं वो होते हैं 100 नंबर के, और इसी 100 नंबर में और यही 100 नंबर आपके चयन का निर्धारण करते हैं। यूपीजीडीसी में पहले जो रिटर्न होता है वो स्क्रीनिंग होती है और उस स्क्रीनिंग से 3 गुना जो कैंडिडेट हैं जो सेलेक्ट होते हैं इंटरव्यू के लिए, उसके बाद इंटरव्यू के बेस पर ही जो है वो फाइनल चयन होता है। इसकी अपेक्षा UPHESC में जो दो, दो सौ नंबर का आपका रिटर्न होता है, उसके बाद 30 नंबर का, मात्र 30 नंबर का आपका साक्षात्कार होता है और जो फाइनल मेरिट बनती है वो आपके रिटर्न प्लस साक्षात्कार के साथ बनती है। तो ये बात ज़रूरी हो गई कि UPHESC में रिटर्न का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जबकि यूपीजीडीसी में, में केवल रिटर्न जो है वो स्क्रीनिंग में। एक ज़रूरी बात और बता देना चाहूँगी कि दोनों ही एग्ज़ाम में पीएचडी अनिवार्य नहीं है। पीएचडी ना यूपीजीडीसी में अनिवार्य है, ना UPHESC में अनिवार्य है, कहीं भी अनिवार्य नहीं है। अनिवार्य क्या है, शैक्षिक योग्यता क्या है, केवल आप 55% प्लस नेट पास होने चाहिए। ये योग्यता UPHESC में ही रखती है, यूपीजीडीसी भी रखती है। हाँ, कुछ कंडीशंस में ओबीसी, एससी, एसटी के साथ पाँच प्रतिशत की छूट है, लेकिन जो सामान्य जो योग्यता है वो है पचपन प्रतिशत। जिस विषय से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है उस विषय में पचपन प्रतिशत में साथ आप उत्तीर्ण हो, साथ में उसी विषय में आप नेट भी पास किए हों। अब जब आप आपका साक्षात्कार हो जाता है आपकी और आपका फाइनल चयन हो जाता है, तो हम बात कर रहे हैं नियुक्ति की। तो यूपी GDC में जो नियुक्ति है वो आपकी कहीं भी हो सकती है और वो ट्रांसफरेबल है, मतलब हर दो साल या तीन साल पे आपका ट्रांसफ़र उत्तर प्रदेश में के अलग-अलग डिग्री कॉलेजेस में होता रहता है। इसकी अपेक्षा UPHESC में जो है आपकी नियुक्ति मेरिट के हिसाब से होती है और ये नॉन ट्रांसफरेबल है, मतलब एक बार आपकी जहां नियुक्ति हो जाती है उसके बाद आपका ट्रांसफ़र नहीं होता है, आप पूरे आप जीवन पर्यंत उसी एक जगह जॉब करते रह सकते हैं। यूपीजीडीसी की एक और अच्छी बात यह है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के डिग्री कॉलेजेस में जो भी असिस्टेंट professor नियुक्त होते हैं वो राजपत्रित अधिकारी के बराबर होते हैं, मतलब वो gazetted as a gazetted officer होते हैं। इसकी अपेक्षा पद सेम है, ग्रेड सेम है, सभी चीज़ सेम होने के बावजूद उत्तर प्रदेश higher education जो professor से जो असिस्टेंट professor नियुक्त होते हैं वो राजपत्रित अधिकारी नहीं लिख सकते हैं। ये दोनों में एक जो है वो बड़ा अंतर है। तो आ, मैंने जो मोटा मोटी जो कुछ ज़रूरी डिफरेंसेस हैं, कुछ समानता है, हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली है। इसके अलावा आप कुछ विशेष नॉलेज जानना चाहते हैं या फिर कुछ एक्स्ट्रा कुछ ज़रूरी और भी कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको जानना है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या मेल पर वापस से पूछ सकते हैं। हम इस पर और डिटेल जानकारी आप प्राप्त करके आपको ज़रूर देंगे। तो ये रही दोनों में डिफरेंसेस। मुझसे काफ़ी दिन से पूछा जा रहा था कि मैम यूपीएसएच की, मैम यूपीजीडीसी या UPHESC के Asst professor में कौन सा क्या अंतर है, कौन सा चयन करूं या किसी किसी भी या किसे प्रिफर करूं। तो दोनों ही सामान्य हैं, दोनों ही सरकारी हैं, दोनों ही सेम ग्रेड पर हैं। उसके बाद अब आप इन डिफरेंसेस के अकॉर्डिंग आपको जो भी सुविधा मिले दोनों में आप उसका चयन कर सकते हैं। Uh, मैंने UPHESC का चयन किया था क्योंकि मुझे ये ज़्यादा मेरे हिसाब से ज़्यादा कंफर्टेबल लगा था। मैंने GDC का इंटरव्यू नहीं दिया, वो मेरे अपने रीज़न है। आपकी भी जो प्राथमिकता हो आप उसके हिसाब से दोनों का चयन, दोनों में चयन कर सकते हैं। आ, बाकी इस बारे में कोई भी अधिक जानकारी के लिए आप मुझे मेल या कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे मेरे चैनल की तरफ से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। शुक्रिया।